नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर एक बार मेरे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपका Mobile hang होता है या लैगिंग होता है या ज़्यादा गर्म होता है तो दोस्तों ये वीडियो पूरा देखना, ज़िंदगी में फिर कभी आपका Mobile hang नहीं होगा या गर्म नहीं होगा। चाहे आपके पास कोई भी मोबाइल हो, कितना भी पुराना हो, किसी कंडीशन में हो, अगर आप ये tricks उपयोग में लाओगे तो आपका मोबाइल जीवन भर कभी भी हैंग नहीं होगा या गर्म नहीं होगा। आपके मोबाइल का हैंग होना या गर्म होना दोनों भी चीज़ें एक दूसरे से कनेक्टेड होती है। मैंने इससे पहले भी एक वीडियो बनाया है कीबोर्ड हैंगिंग सॉल्यूशन का, वो भी अगर आपको देखना है तो ऊपर मैंने आई बटन पे उसका लिंक दे दिया है और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक है। इस वीडियो में जो भी tricks बताऊंगा वो सारे आपको अप्लाई करने होंगे, तभी जाके आपका Mobile hang या गर्म नहीं होगा। चाहे आप दिन रात पबजी खेले या मोबाइल यूज़ करें, आपका मोबाइल कभी हैंग नहीं होगा अगर आप ये tricks यूज़ करेंगे तो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको परमानेंट सॉल्यूशन बताऊंगा आपके Mobile hang होने का और गर्म होने का। तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना और वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब आपको ज़रूर करना है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है मोबाइल के सेटिंग में। सेटिंग ओपन होने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको एक ढूंढना है लोकेशन जो यहाँ है, इस पर आपको क्लिक करना है और लोकेशन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ दिखेगा मोड नाम की एक सेटिंग दिखेगी आपको, वो आपको ओपन करना है। ये सेटिंग अपने आप ही अपडेट होती रहती है आपके वाईफाई या ब्लूटूथ के कारण। यहाँ पे आपको हाई एक्यूरेसी पे दिखाई दे रहा होगा, इसको आपको करना है बैटरी सेविंग पे। इससे क्या होगा, जब भी आप मोबाइल यूज़ करोगे तो आपकी लोकेशन अपने आप अपडेट नहीं होगी और आपकी बैटरी जो है वो बैकअप में ज़्यादा लोड नहीं लेगी। इसके कारण आपके मोबाइल की बैटरी बचेगी और हैंग भी नहीं होगा। इसके बाद आपको एक और सेटिंग ढूंढनी है इम्प्रूव एक्यूरेसी, या आपको ऊपर तीन डॉट दिख रहे होंगे वहाँ पे भी आपको मिल जाएगी। यहाँ पे आपको वाईफाई स्कैनिंग और ब्लूटूथ स्कैनिंग ऐसे दो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, इसको आपको टर्न ऑफ कर देना है। इससे क्या होगा कि आपकी जो लोकेशन है वाईफाई स्कैनिंग की या ब्लूटूथ स्कैनिंग की जो इम्प्रूव होती रहती है बैकग्राउंड में वो नहीं होगी और आपकी बैटरी और आपके मोबाइल की रैम भी बचेगी। तो ये सेटिंग आपको सबसे पहले कर लेनी है। इसके बाद आएगी सेटिंग में बताने वाला हूँ, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है। तो आपको दो नंबर की सेटिंग के लिए आपको फिर एक बार जाना होगा settings में, मोबाइल की सेटिंग में। settings ओपन करने के बाद आपको वहाँ एक फोल्डर ढूंढना है ऐप्स नाम का, जो कि आपके सेटिंग में अवेलेबल होगा। तो ये रहा ऐप्स नाम का फोल्डर, इसे आपको कर देना है ओपन। इसके बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और जहाँ से जी नाम के ऐप चालू होते हैं वो ढूंढना है आपको। तो आपको नीचे स्क्रॉल करते जाना है और आपको ढूंढना है, ये रहा जी से स्टार्ट हो रहे ऐप्स, तो आपको यहाँ ढूंढना है गूगल प्ले सर्विसेज। ये एक इनबिल्ट ऐप होता है जो कि अपने आप ही मोबाइल में डाउनलोड किया होता है ऐप गूगल की तरफ से। तो इसका आपको ओपन करना है। ये फोल्डर ओपन करने के बाद आपको एक और ऑप्शन ढूंढना है स्टोरेज नाम का। यहाँ ऊपर स्टोरेज नाम का ऑप्शन है, इसको आपको फिर से एक बार ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको ढूंढना है क्लियर कैशे, आपको दिख रहा होगा यहाँ पे thirty four point four M B ऐसा कैशे यहाँ जमा हो चुका है। ये कुछ जंक फाइल्स होती है जो कि अपने आप ही जमा होती रहती है, तो आपको इसे करना है क्लियर कैशे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अगर आपके मोबाइल में ऑप्शन होगा गूगल प्ले स्टोर में इस ऐप का, तो इसे आपको डीएक्टिवेट भी कर लेना है। ये हो जाने के बाद आपको फिर एक बार बैक आना है और आपको जो इंटरनल स्टोरेज आपने ओपन किया था फोल्डर, इसको आप ऐप जहाँ पे आपको ऐप्स दिखाई दे रहे हैं, इसको आपको स्क्रॉल करना है नीचे, और नीचे आपको यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा कैश डाटा नाम का। यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि नाइन्टी जी बी तक जंक फाइल या जो कुकीज़ होते हैं जो अपने आप ही जमा होती रहती है, ये नाइन्टी जी बी तक मेरे मोबाइल की गई है, मतलब ऑलमोस्ट वन जी बी तक हो गई है। तो इसको आपको करना है क्लियर कर देना है। इस पर क्लिक करके आपको ओके दबा देना है। तो इससे क्या होगा कि आपके मोबाइल में जो भी जंक फाइल जमा हो चुकी है और जो आपकी स्टोरेज खा रहा है वो आप क्लियर हो जाएगी। यहाँ पे देखिए one point six M B रह गए, मतलब नाइन्टी जी बी का डाटा जो जंक फाइल थी वो रिमूव हो गई है और आपका मोबाइल का जो रैम है या स्टोरेज है वो अब खाली हो चुका है, जिसमें आप दूसरी चीज़ें भी भर सकते हैं। तो ये एक कारण होता है आपके Mobile hang या गर्म होने का। तो आपको ये ज़रूर ध्यान रखना है कि हर बार आपको ये कैश डाटा को क्लियर करना है। अब आपको तीसरे नंबर की सेटिंग करनी है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही ज़रूरी है आपके मोबाइल के लिए। अगर आपके मोबाइल को हैंग होने से या गर्म होने से परमानेंटली बचना है तो ये आपको सेटिंग करनी ही पड़ेगी। तो इसके लिए आपको फिर एक बार जाना होगा सेटिंग में। जैसे ये सेटिंग का ओपन हो जाएगा तो आपको ये नीचे स्क्रॉल करना है और सबसे नीचे जाना है और आपको एक ऑप्शन ढूंढना है अबाउट फ़ोन का। यहाँ पे आपके फ़ोन के बारे में सब कुछ जानकारी दी होती है, तो इस पर आपको क्लिक करना है अबाउट फ़ोन पे। जैसे ही फोल्डर आप ये ओपन कर लेते हो तो यहाँ पे आपको ढेर सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे। इसमें आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको बिल्ड नंबर का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, उस पर आपको सात बार सेवन बार आपको क्लिक करना है बिल्ड नंबर पर। इससे क्या होगा, आपके मोबाइल में डेवलपर का ऑप्शन क्रिएट हो जाएगा। ये आपको सात बार ऐसे क्लिक करना है। मैंने पहले ही डेवलपर का ऑप्शन मेरे मोबाइल में आ चुका है। तो सात बार क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल में डेवलपर का एक ऑप्शन क्रिएट हो जाएगा। इसके बाद आपको बैक आना है और यहाँ आपको डेवलपर ऑप्शन नाम का एक दिखाई दे रहा होगा फोल्डर, उस पर आपको क्लिक करना है। डेवलपर ऑप्शंस ओपन करने के बाद आपको एक सेटिंग ढूंढने, इसके लिए आपको नीचे स्क्रॉल करके करते जाना है। ये सेटिंग आपके मोबाइल की सारे प्रॉब्लम दूर करेगी। तो जो भी स्टेप्स मैं कर रहा हूँ वो आपको फॉलो करने हैं। तो आपको यहाँ एक सेटिंग ढूंढनी है जिसका नाम है Windows animation scale, transition animation scale और एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल। ये तीन स्केल आपको यहाँ ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। इन तीन स्केल ऑप्शन को आपको बारी बारी ओपन करना है और इसे पॉइंट फाइव एक्स या इसे ऑफ कर देना है। ये आपको तीनों को आपको कर देना होगा पॉइंट फाइव पे या ऑफ कर देना है। इसके ये सेटिंग करने के बाद आपको नीचे फिर एक बार स्क्रॉल करना है और एक और आपको सेटिंग ढूंढनी है जिसका नाम है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, ये ऑप्शन आपको ओपन कर लेना है और इसके बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, जैसे कि स्टैंडर्ड लिमिट या at one process, at most two processes. तो इसमें आपको सिलेक्ट करना है एट मोस्ट वन प्रोसेस, ये आपको सिलेक्ट कर लेना है। दोस्तों ये सेटिंग ऑन करने से क्या होगा कि जो आपके बैकग्राउंड में जो ऐप चालू रहते हैं, जिसके कारण आपका रैम और स्टोरेज भी फुल होता रहता है, वो नहीं होगा और जो आपके ऐप होते हैं वो जल्दी से ओपन होंगे। जो टाइम लगता है ओपन होने में या हैंग होता है ये वो नहीं होगा और ना ही हीट या गर्म होगा। और इससे एक और चीज़ होगी, आपके मोबाइल की जो बैटरी है वो ज़्यादा यूज़ नहीं होगी और आपका मोबाइल हैंग होने से या गर्म होने से बच जाएगा। तो दोस्तों अब तक मैंने तीन tricks या सेटिंग बताई है जिससे आपका Mobile hang या गर्म नहीं होगा। अब बढ़ते लास्ट tricks की तरफ। ये सबसे इम्पोर्टेंट है आपके मोबाइल में, ये आपको ज़रूर करना है, जिसके कारण आपके मोबाइल की जो बैटरी है, जो हीट होता है मोबाइल या हैंग होता है, ये नहीं होगा। तो ये सेटिंग करने के लिए आपको जाना है प्ले स्टोर में और यहाँ आपको सर्च करना है एंड्रॉयड सिस्टम वेब व्यू। ये tricks आपको ज़्यादातर यूट्यूबर नहीं बताएंगे, आपको ये ओपन कर लेना है। अगर आपके पास ये इंस्टॉल नहीं होगा तो इसे इंस्टॉल कर लेना है, अगर इंस्टॉल होगा तो इसे अपडेट करना है। इससे क्या होगा, जो आपके मोबाइल में बग्स क्रिएट होते हैं या कोई लिंक ओपन करने के कारण आपके मोबाइल में वायरस आ जाता है, तो इस बग को फिक्स करने का या रिमूव करने का काम ये एंड्रॉयड सिस्टम वेब व्यू करती है। इसके साथ ही आपके मोबाइल का जो परफॉर्मेंस है, स्पीड है, इसको इम्प्रूव करती है और आपको सिक्योरिटी भी प्रोवाइड करती है। जो वायरस है या कोई बग्स आपके मोबाइल में आता है तो उससे आपको छुटकारा देने में ये मदद करती है। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि ये ऐप आपके मोबाइल में इंस्टॉल हो, अगर इंस्टॉल हो तो इसे अपडेट करते रहना चाहिए ताकि आपके मोबाइल में नए अपडेट वर्जन वाला ये एप्लीकेशन आ जाए और आपके मोबाइल की स्पीड और बाकी जो चीज़ें वो इम्प्रूव हो जाए। तो दोस्तों आपको ये चार सेटिंग अपने मोबाइल में कर लेनी है और इसके बाद आपके मोबाइल की स्पीड, परफॉर्मेंस सब कुछ अच्छा हो जाएगा। आपके मोबाइल के हैंग प्रॉब्लम या जो गर्म होने की प्रॉब्लम है मोबाइल, वो सबसे आपको छुटकारा मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और ऐसे ही नए tricks और नई जानकारी जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।